हेलो एब्रीवान क्लास 10 लाइट चाप्र के एक्सराइट के कोश्चा नॉम्बर 16 के सॉल्यूशन में हम पहुँच चुके हैं अगर इससे प्रिवेस वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा है तो कंप्लीट प्रिस्ट का लिंक में लेगा आपको डिस्क्रिप्शन में एक डिस्क्रिप्शन आप जब चेक कर लोगे जहां पर आने वाले वीडियो भी अप्लोड किये जाएंगे कोश्चा नॉम्बर 16 क्या है फाइंड फोकल लेंथ अच्छा फोकल लेंथ अब निकालना है पावर अब दी लेंथ हमें गिवन है तो हमें यहां पर फॉर्मूला पत अटा ही दे तो ज्यादा सही रहेगा क्योंकि हमें कैलकुलेशन करना है इस इक्वस्टू कितना वन बाई एफ क्रॉस मल्टिप्लाइ करोगे तो एफ इक्वस्टू कितना आ जाएगा माइनस वन बाई टू यही इधर लेंगया तो डिवैड में चला गया तैंसल कर दोगे तो कितना जाएगा माइनस 0.5 और फोकल लेंट का यूनिट क्या होता है यह आपको याद होना जाए कि फोकल लेंट हमेंसा मिटर में होता है क्या होता है हमेंसा मिटर में होता है तो यहां से फोकल लेंट हमें मिल चुका है कितना माइनस 0.5 मिटर बट हमसे पूछा है अगर मैं convex lens बनाओं तो कैसा होता है इसका focus हमारे पास इधर देखने को मिलता है यानि कि अगर एक object को आप इधर placed करते हो ना object को इधर placed करते हो तो यह यहाँ पर जाता है पैलल और focus से होकर गुजरता है तो image का भी formation कहीं न कहीं right side होता है right side का सारा value कैसा होता है positive होता है और left का value कैसा होता है मैं focal lens चाहिए तो इस case में हमारा प्लस आएगा लेकिन case में लेंस कॉनसा होगा that is concave lens क्योंकि concave lens के case में क्या होता है कि हमारा focal lens चाहुत है na इसे रखा गया है यह ऐसे डाइवर्ज हो जाएगा तो यह इधर आएगा वर्चुल इमेज का फॉर्मिशन करता है एक अप्टिकल सेंटर से होकर क्रॉस करता है जो ऐसे निकल जाता है तो इमेज हमारा बनता है यही लिफ्ट चाइडी बनता है और यहां फोकल लेंज भी हम किया है इसके लास्ट कोशन के सब्सक्राइब के साथ तब तक के लिए अच्छे सा बढ़ाए करते रहो और वेरी बेस्ट